नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Edu Mitra यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। आप सभी के लिए भगवान शंकर नई जॉब लेके आए, कुछ वैकेंसी अभी निकली हैं, उनमें से एक आप बनो जल्द से जल्द। ऐसे ही वीडियो देखते रहो, ऐसे ही लाइक करते रहो, सब्सक्राइब करो करते, करते रहो दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलते हैं हम आगे। कल अपन ने पढ़े थे पुरुषों के वस्त्र, आज पढ़ेंगे महिलाओं के वस्त्र दोस्तों। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, महिलाओं के वस्त्र में पहला ध्यान रखना पोमचा, सबसे पहला, और कई बार एग्जामों में पूछा गया है दोस्तों ये क्वेश्चन। पोमचा क्या चीज होता है मैं बताता हूं। पोमचा एक दोस्तों ओढ़नी है जो महिलाओं के द्वारा मुख्य रूप से ओढ़ी जाती है। पोमचे में दोस्तों दो बातें याद रखना, मुख्य रूप से पोमचा तीन फेमस है। एक तो पीले रंग का पोमचा, एक गुलाबी रंग का पोमचा और एक चीड़ का पोमचा जिसे काले रंग का भी कहते हैं, काले रंग का भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना, पीला पोमचा महिलाओं द्वारा उस समय ओढ़ा जाता है जब महिला, महिला के गर्भ से बेटे का जन्म होता है। ध्यान रखना, जब बेटा घर में जन्मेगा तो महिला कौन सी ओढ़नी ओढ़ेगी? पीला पोमचा, याद रखना। ठीक है ना, तो महिलाओं द्वारा पुत्र के जन्म पर, पुत्र के जन्म पर, ठीक है। और जब पुत्री का जन्म होगा तो कौन सी ओढ़नी ओढ़ी जाएगी? गुलाबी रंग की, पुत्री के जन्म पर, याद रखना दोस्तों। और चीड़ का पोमचा मुख्य रूप से दोस्तों हाड़ौती का प्रसिद्ध है, याद रखना। और चीड़ का पोमचा विधवा महिलाओं द्वारा ओढ़ा जाता है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। वापस एक बार बता रहा हूं, पीला पोमचा पुत्र के जन्म पर, गुलाबी पुत्री पर और चीड़ या काला विधवा महिला द्वारा ओढ़ा जाता है। चीड़ का पोमचा हाड़ौती का प्रसिद्ध है। अब एक बात दोस्तों मेरी थोड़ी ध्यान रखना आप, पीले पोमचे का नाम आ जाए तो पीला पोमचा जयपुर का प्रसिद्ध है दोस्तों, ध्यान रखना। और पूरे पोमचे की बात आ जाए तो चूरू शेखावटी का प्रसिद्ध है दोस्तों, ये भी बात आप थोड़ी ध्यान रखना। ठीक है, वापस दोस्तों एक बार देख लो आप, पोमचा शेखावटी चूरू का प्रसिद्ध है। पीला पोमचा कहां का प्रसिद्ध है? जयपुर का। पीले रंग का पोमचा पुत्र के जन्म पर और गुलाबी पुत्री के जन्म पर ओढ़ा जाता है। चीड़ का पोमचा हाड़ौती का प्रसिद्ध है और विधवा महिला द्वारा ओढ़ा जाता है। देखिए दोस्तों, उसके अलावा ये तो था पहला पोमचे के बारे में अपन ने चर्चा कर ली। उसके बारे में दोस्तों एक होता है घाघरा। घाघरा सबको पता है, बताने की भी आवश्यकता नहीं है। घाघरे में आप एक बात याद रख लेना, नांदना घाघरा। नांदना घाघरा दोस्तों शाहपुरा भीलवाड़ा का प्रसिद्ध है, शाहपुरा भीलवाड़ा का प्रसिद्ध है।
एक दोस्तों आप बात याद रख लेना, पहले बता भी देता हूं, महिलाओं द्वारा जो चूनड़ ओढ़ी जाती है उस चूनड़ पर गोटा लगाया जाता है, जिसे मारवाड़ी में कनार लगावना भी कहते हैं। कनार लगाते हैं ना, उस कनार के या गोटे के प्रकार ध्यान रख लेना दिमाग में। गोटा क्या होता है बताने की जरूरत नहीं है, गोटे का नाम याद रख लेना। एक तो लप्पा, लप्पी, एक याद रख लेना किरण, बांकड़ी, सतदानी, नौदानी और बिजिया। ये दोस्तों कुछ गोटे के प्रकार हैं, कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं और पूछते भी हैं, ध्यान रख लेना। एक दोस्तों और आपको बात बता दूं, गोटा उद्योग कहां का प्रसिद्ध है? तो गोटा उद्योग दोस्तों ध्यान रखना खंडेला सीकर का प्रसिद्ध है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, गोटा उद्योग कहां का प्रसिद्ध है? तो खंडेला सीकर का प्रसिद्ध है। ठीक है दोस्तों, एक और बात का दोस्तों आप ध्यान रखना कि महिलाओं की एक ओढ़नी होती है लुगड़ा। लुगड़ों के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो आप नाम थोड़ा याद रखना, लुगड़ों के लिए पाटोदा गांव सीकर प्रसिद्ध है। उसके अलावा दोस्तों याद रख लेना लक्ष्मणगढ़ एक जगह है सीकर के अंदर, वो भी प्रसिद्ध है, लक्ष्मणगढ़। ठीक है दोस्तों, ये थोड़ी ध्यान रखना। एक मुकुंदगढ़ झुंझुनू भी है वैसे, लेकिन आप पाटोदा गांव सीकर का नाम हमेशा याद रखना। देखिए दोस्तों एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद अपन आगे चलते हैं। देखिए दोस्तों एक और वस्त्र पे चलते हैं, महिलाओं के वस्त्र पे आप एक होता है पावली बातरी ओढ़नी, या इसे कहते हैं कटकी। याद रखना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। पावली बातरी ओढ़नी या कटकी आदिवासी महिलाओं का वस्त्र है, अविवाहित, याद रखना आदिवासी अविवाहित महिलाओं का वस्त्र है। आदिवासी अविवाहित महिलाओं का वस्त्र है पावली बातरी ओढ़नी या कटकी कहते हैं इसको। चुनरी होती है एक तरह से दोस्तों। और ध्यान रख लेना आदिवासियों की दोस्तों, एक तो जरी बांतरी ओढ़नी, एक लहर बांत, एक तारा बांत और एक पणिहारी बांत। ये दोस्तों मुख्य रूप से आदिवासियों की ओढ़नी है। देखिए दोस्तों जरी बांत, लहर बांत, तारा बांत, पणिहारी बांत और एक और नाम लिख लो आप कैरी बांत। ये आदिवासियों की ओढ़नी है दोस्तों, ध्यान रखना। इनमें से जो तारा बांत की ओढ़नी है वो जाट महिलाओं द्वारा भी पहनी जाती है, ये भी आप बात थोड़ी ध्यान रख लेना।
ये ध्यान रखना, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों कुछ और अपन बात करते हैं। एक तो सींदरी, सींदरी का याद रखना भील महिलाओं की लाल रंग की साड़ी को कहते हैं, लाल रंग की साड़ी। इसके अलावा दोस्तों एक याद रखना पीलिया, पीलिया कहते हैं भील महिलाओं की पीले रंग की साड़ी को, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों याद रखना एक और वस्त्र होता है जामसई, साड़ी का ही प्रकार है दोस्तों जामसई। ये जामसई आदिवासी महिलाओं द्वारा पहनी जाती है। एक बात इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आदिवासी महिलाओं की साड़ी। एक बात इंपॉर्टेंट है कि जामसई आदिवासी महिलाओं में विवाहित तथा अविवाहित दोनों के द्वारा पहनी जाती है। और जो रैनसई होती है वो सिर्फ रैनसई जो सिर्फ विवाहितों द्वारा पहनी जाती है, ये ध्यान रखना, विवाहित महिलाओं द्वारा, ये आदिवासी विवाहित महिलाओं द्वारा, विवाहित महिलाओं द्वारा, ये बात थोड़ी ध्यान रख लेना दोस्तों, ठीक है दोस्तों। स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद आगे चलते हैं अपन। एक दोस्तों आप ध्यान रखना टोपियों के बारे में, मैंने लिखा है नहीं होगा पहले, टोपियों के कुछ नाम याद रख लेना, जैसे काकसनुमा, खाखसनुमा, इंपॉर्टेंट पर्सन है दोस्तों, अभी तक पूछा नहीं गया है लेकिन पूछ सकते हैं। देखो काकसनुमा, खाखस, खाखसनुमा और चौखुनिया और दोपलिया, नहीं दुपलिया, दोपलिया नहीं दुपलिया, ये कुछ टोपियों के नाम है, काकसनुमा, खाखसनुमा, चौखुनिया और दुपलिया, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा अपन आगे चलते हैं। देखिए दोस्तों आगे एक वस्त्र होता है महिलाओं का बाला चूंदड़ी, बाला चूंदड़ी, और एक होता है कंवर फोड़, कंवर फोड़ को कहते हैं मामा चूंदड़ी। अब बाला चूंदड़ी और कंवर फोड़ दोस्तों आराम से आपने सुनी होगी। मायरे के अंदर जब मा, मामा होता है लड़की का, वो अपनी बहन के लिए लेके आता है, वो होती है बाला चूंदड़ी, जो वधु के मामा द्वारा, वधु के मामा द्वारा अपनी बहन, बहन अर्थात वधु की मां के लिए लाई गई ओढ़नी। एक दोस्तों याद रखना कंवर फोड़ या मामा चुनरी जो वधु के लिए वधु के मामा द्वारा लाई जाती है, वधु के लिए, वधु के लिए वधु के मामा द्वारा लाई जाती है।
ये दोस्तों बात आप थोड़ी ध्यान रख लेना, बाला चुनरी और कमर फोड़। ठीक है दोस्तों, आगे अपन चलते हैं। एक वस्त्र होता है तिलका वस्त्र, ये मुस्लिम महिलाओं का है दोस्तों, ध्यान रखना, मुस्लिम महिलाओं का वस्त्र है दोस्तों, ध्यान रखना। उसके अलावा दोस्तों बुर्का तो आप सभी को पता होगा, वो भी बुर्का भी मुस्लिम महिलाओं का वस्त्र है। एक दोस्तों वस्त्र होता है फड़ला। फड़ला आदिवासी महिलाओं द्वारा मराठा अंदाज में मानी जाने वाली साड़ी, आदिवासी महिलाओं द्वारा मराठा अंदाज में बांधी जाने वाली साड़ी। इसके अलावा दोस्तों एक वस्त्र याद रखिएगा आप, कच्छाबू। कच्छाबू में याद रखिएगा दोस्तों, भीलों द्वारा, भील महिलाओं द्वारा या भीलों द्वारा, भील महिलाओं द्वारा घुटनों तक पहना जाने वाला लहंगा, ये याद रखना। उसके अलावा दोस्तों एक वस्त्र लिख लेना, चिरनाटिया। दोस्तों आपने देखा होगा जब भागवत कथा वगैरह में एक साध्वी जो वस्त्र धारण करती हैं केसरिया रंग का या फिर भगवे रंग का, वो होता है चिरनाटिया। याद रख लो कि दोस्तों चिरनाटिया वस्त्र उसे कहते हैं जो साध्वी महिलाओं द्वारा ग्रहण किया जाता है, उसे कहते हैं चिरनाटिया, याद रख लेना। एक दोस्तों वस्त्र होता है सौड़, सौड़ या सावड़। ये दोस्तों याद रखना, सौड़ या सावड़ उसे कहते हैं जो ऊनी रंग का होता है, क्या ऊन का होता है और सर्दी के मौसम में पहना जाता है, ऊन का और सर्दी के मौसम में ओढ़ा जाता है, ओढ़ा जाता है। याद रखना दोस्तों, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद आगे चलते हैं। देखो दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, एक बार वापस देख लो आप। कुछ टोपियों के प्रकार हैं, अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर भी आपको डला रहा हूं क्योंकि मेरे को लगता है ये एग्जाम इससे प्रभावित जरूर होगा। ठीक है ना। काकसनामा, खाकसनुमा और चौखुनिया या दुपलिया, याद रखना दोस्तों। याद रखना बाला चुनरी वो होती है जो वधु के मामा द्वारा अपनी बहन या वधु के माँ के लिए लाई जाती है, ठीक है। और मामा चुनरी या कंवर फोड़ का ध्यान रखना, वधु के लिए वधु के मामा द्वारा लाई जाती है, ये ध्यान रखना, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों ध्यान रखना, सौड़ या सावड़ ऊन का होता है, सर्दी में पहना जाता है। और तिलका मुस्लिम महिलाओं द्वारा और बुर्का भी मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहना गया वस्त्र है। कच्छाबू भील महिलाओं द्वारा घुटनों तक पहना जाने वाला लहंगा है। और फड़दा आदिवासी महिलाओं के मराठा अंदाज में मानी जाने वाली साड़ी है, याद रखना, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं एक बार फिर। इसके अलावा दोस्तों याद रखिएगा एक कोपिन होती है, कोपिन का ध्यान रखना, कोपिन होती है दोस्तों सन्यासियों की लंगोट, सन्यासियों की लंगोट, याद रखना दोस्तों, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक ओढ़नी का प्रकार होता है डूंगरशाही ओढ़नी। अब डूंगरशाही ओढ़नी में डूंगर नाम आ रहा है, मत समझ लेना कि डूंगर मतलब डूंगरपुर की है। डूंगरशाही ओढ़नी जोधपुर की प्रसिद्ध है दोस्तों, ध्यान रखना। ओढ़नी का प्रकार होती है, विशेष है, ये चीज इंपॉर्टेंट चीज है। उसके अलावा दोस्तों अपन एक बात करते हैं वस्त्र की, मुसल्लो इंपॉर्टेंट वस्त्र है मुसल्लो। मुसल्लो दोस्तों क्या होता है? मुसल्लो जब लोग, मुस्लिम समाज के लोग नमाज पढ़ने के लिए नीचे जो वस्त्र बिछाते हैं उसे कहते हैं मुसल्लो, याद रखना। बोल देता हूं एक बार, मुस्लिम समाज के लोगों द्वारा नमाज पढ़ते वक्त जो नीचे बिछाया गया वस्त्र होता है वो होता है मुसल्लो, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों अपन आगे चलते हैं, एक वस्त्र का आप थोड़ा ध्यान रखना, रेशमी घाघरा कहाँ का प्रसिद्ध है? ये घाघरे का ही एक प्रकार है, तो ध्यान रख लेना दोस्तों, जयपुर का प्रसिद्ध है, ठीक है दोस्तों। एक आप ध्यान रखना धाबला। धाबला दोस्तों वो होता है जो ऊन का लहंगा कह सकते हो आप, ऊन का लहंगा या घाघरा, ठीक है दोस्तों। एक बात आप ध्यान रखना, लहंगे कहाँ के प्रसिद्ध हैं? तो लहंगे दोस्तों शेखावटी के प्रसिद्ध हैं, ठीक है दोस्तों, ये भी बात थोड़ी दिमाग में रखना। उसके अलावा दोस्तों अपन बात करते हैं साड़ियों की। साड़ियों में दोस्तों एक तो होती है चुआ चंदन की साड़ियां, चुआ चंदन की साड़ियां, चुआ चंदन की साड़ियां दोस्तों नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों एक याद रखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट, सूट की साड़ियां कहां की प्रसिद्ध है? सूट की साड़ियां तो याद रखना दोस्तों ये सवाई माधोपुर की प्रसिद्ध है, एसएम सवाई माधोपुर की, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा दोस्तों आप याद रखना कोटा डोरिया की साड़ियां, ये दोस्तों कोटा डोरिया की साड़ियां कैथून कोटा की प्रसिद्ध है। आप सभी दोस्तों पढ़ने में होशियारी होंगे। कैथून में एक मंदिर स्थित है, राजस्थान का एकमात्र मंदिर विभीषण मंदिर, याद रखना दोस्तों। उसके अलावा कोटा डोरियों के बारे में एक दो कथन है दोस्तों, याद रखना। ये कोटा डोरिया की साड़ियां वसुंधरा राजे द्वारा 2007 के अंदर न्यूयॉर्क में एक कैटवॉक किया गया था, न्यूयॉर्क में एक कैटवॉक किया गया था, उसके लिए पहनी गई थी, याद रखना दोस्तों, ठीक है ना। उसके लिए उन्हें एक अवार्ड दिया गया था, विमेन टुगेदर अवार्ड, ठीक है दोस्तों। उसके अलावा कुछ साड़ियां और हैं दोस्तों, एक तो आप दिमाग में थोड़ी बात को याद रखना, स्प्रे पेंटिंग की साड़ियां, स्प्रे पेंटिंग की साड़ियां नाथ द्वारा राजसमंद की प्रसिद्ध है, ठीक है ना दोस्तों। तो याद रखना स्प्रे पेंटिंग की साड़ियां।
नाथ द्वारा राजसमंद। ठीक है दोस्तों, उसके अलावा एक दोस्तों याद रखना जामशाही साड़ी, जामशाही साड़ी, ये दोस्तों इसे बरी भी कह सकते हो आप। विवाह के दौरान जो दुल्हन द्वारा पहनी जाती है वो होती है, विवाह पर पहनी जाती है और लाल रंग की होती है दोस्तों, याद रखना। ठीक है दोस्तों, ये थे कुछ साड़ियों के प्रकार, स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद आगे चलते हैं अपन। देखिए दोस्तों आगे अपन चलते हैं, एक याद रखना बुगची के बारे में, बुगची या बगीची, ये क्या होती है दोस्तों, थोड़ा ध्यान रखना। बुगची होता है वस्त्र को लपेटकर थैला बनाया जाता है जिसके अंदर सामान रखा जाता है, बनाया जाता है। वस्त्र वाला थैला दोस्तों गांव के अंदर चले जाना, पुराने जमाने में अब स्कूल जाया करते थे तो बुगची लेके जाया करते थे, उसके अंदर किताबें डालते थे, फिर जाते थे स्कूल पढ़ने के लिए, तो वही बुगची है कपड़े की, जो माँ के द्वारा कपड़ा पुराना हो जाता है उसे सील कर बनाई जाती थी। ठीक है ना दोस्तों, तो याद रखना बुगची के बारे में थोड़ा, ठीक है ना। आगे चलते हैं दोस्तों, एक साड़ी के बारे में थोड़ा ध्यान रखना, दो एक साड़ियाँ बच गई हैं, जनेब की साड़ी। जनेब की साड़ी दोस्तों याद रखना, कोट सुमा गांव दिंगोद कोटा, याद रखना। उसके अलावा दोस्तों एक और साड़ियां हैं, फूल की साड़ियां। फूल की साड़ियां दोस्तों जोबनेर जयपुर की प्रसिद्ध है। ये इंपॉर्टेंट पर्सन है दोनों दोस्तों, कई बार एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, थोड़ा ध्यान रखना इनका, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अपन आगे बात करते हैं तो एक वस्त्र होता है लालिया, लालियो। ये दोस्तों बच्चे के द्वारा लार गिरती है जब एक कपड़ा पहनाया जाता है, जो लार से कपड़े खराब होने से बचाता है, उसे कहते हैं लालिया, याद रख लेना दोस्तों, ठीक है। लालिया क्या होता है, बच्चे को पहनाया जाता है गले के अंदर, जिससे बच्चे की जो लारें टपकती हैं, जिससे कपड़े खराब ना हो, ठीक है, वो होता है लालियो या लालिया, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक थोड़ा एक होती है चंद्रकला। चंद्रकला वस्त्र होता है महिलाओं की बहुमूल्य ओढ़नी। उसके अलावा दोस्तों एक याद रखना सूथना, बच्चों का सर्दी का वस्त्र, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक याद रख लेना गुलीबंद।
गोलीबंद कहते हैं मफलर को। मफलर ज़्यादातर बताने की जरूरत ही नहीं है मेरे को, वैसे ही आप सभी होशियार हो पढ़ने में, किसी को जरूरत नहीं है बताने की। कुछ ओढ़नियों के प्रकार भी दिमाग में रखना, कभी कभार पूछ लेते हैं, आगे पढ़ेंगे अपन। धनक के बारे में, मोठड़ा क्या होता है, ये भी एक ओढ़नी है। और पोमचा तो मैंने आपको बता ही दिया, एक पोमचा का भी नाम लिख लेना। ये ओढ़नियों के प्रकार है दोस्तों, ध्यान रख लेना थोड़ी। धनक, मोठड़ा, पोमचा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक याद रखना ना, भाकला या भाखला, भाकला या भाखला दोस्तों यह वस्त्र सर्दी के मौसम में ओढ़ने के काम आता है, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना भाकला या भाखला या भाकलियो, ध्यान रखना इसके बारे में। इसके अलावा एक और ध्यान रखना चाहते हो ध्यान रख लेना, बड़ूली। बड़ूली किसे कहते हैं? जो वर पक्ष के द्वारा वधु पक्ष के लिए लाया गया सामान या साड़ियां कह सकते हो, वो होती है बड़ूली, ठीक है दोस्तों। तो ध्यान रखना बड़ूली के बारे में भी आप। देखिए दोस्तों विस्तार से अध्ययन किया है वस्त्रों के बारे में दोस्तों। तो आपको ये वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को भेजिएगा। कोई अपने मन में अगर डाउट है तो कमेंट करके बताओ हमको। क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ आएंगे दोस्तों। ये पहनावा या वेशभूषा यहीं पर समाप्त होती है, ठीक है। नमस्कार।